नमस्कार दूस्तों मैं प्रदीपुणाटूटूटूल वेपसाइट.com में आप सबका स्वागत करता हूँ दूस्तों प्रिवेश वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम रेक जेस में लॉगाट फंक्शन इंप्लिमेंट करते हैं हम ने होप अपने वीडिओ देखा होगा सब्सक्राइब जन्हों फारी कुमें आगया होगा जिणोंने वीडियो नहीं देखा है वह इसरों देक Coffee में उसमें बुर्दियो को ब्रदीश ध começarं किसा को आदे बता डिए उन की इसमें हम अभी वी मोर्त हैं बट हमारा token expire हो जुका है जिसकी वज़े से आप देखरो यहाँ पे data हमें नहीं मिल रहा है रिजन इसका यही है अगर inspect element में जाएंगे आप और यहाँ console पे देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे server respond unauthorized आ रहा है means कि हमारा जो भी server है वो work तो कर रहा है बट according to project अगर token expire हुआ तो हमें क्या है redirect हो जाना चाहिए login page पे यानि कि automatic यह logout हो जाना चाहिए था अगर functionality की भी हाँ पे बात करें तो ठीक है बट यहाँ पे क्या देख रहे है यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है इसका reason बस यही है कि हमने कहीं condition check ही नहीं किया है कि verify किया ही नहीं token को ठीक है अगर आप अभी जाएंगे अगर मैं आपको web.js file दिखाओं तो यहाँ भी हमने क्या check किया है set authentication check किया है सिधे क्या check किया कि अगर token की value मिलती है तो उसको set कर दे token में और अगर मिलती है तो साथ ही साथ आप क्या करें dispatch करें set current user को true कर दे तो true है हमारा इस वज़े से हम यहाँ पर login हो पा रहे हैं मतलब login condition में है बट token expire है तो यहाँ पर data नहीं है तो इससे भी हमें resolve करना है तो चलिए इसके लिए देखते हैं क्या step हमें करना होगा तो इसके लिए जो basic step है वह मैं बताने जा रहा हूं तो बताने से पहले बता दूँ चैनल को subscribe नहीं किया है तो कानले subscribe को लिए subscribe करने बाद bell icon पर click करना ना भूलने तक कि latest update आपको मिलते रहे हैं साथे साथ आप हमारे facebook page पर जाके page को like को follow करे latest update पाने के लिए अब बात करते हैं कि इसको remove कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको इसमें एक चीज का दियान रखना है अगर token हमारा expired है तो हमें यहाँ पर check करवाना है token को verify करना है basically token को verify करके हम यहाँ पे condition लगा सकते हैं कि अगर token expire हो गया verify condition में तो यह क्या करेगा सिधर logout वाला functionality करें यानि कि जो हमने logout की functionality अभी यहाँ पर header में define किया था action header में यहाँ पर आप देख रहो इसके अंदर जो logout की functionality बनाए थी और user के action के अंदर जाते हैं यहाँ पर हमने implement किया simply हमें क्या करना है अगर token expire है तो हमें logout वाले function को call करा देना है simple इतना सा काम करना है तो token expire का हम कैसे check करेंगे उसके लिए मैं आपको ले चलता हूं यहाँ पर type करते हैं JWT verify अगर यहाँ पर आप type करेंगे simply तो यहाँ पर आपको उसका code मिलेगा जो कि यह हमारा NPM जैसे इसी में आप जाईए नीचे जाएंगे scroll करेंगे काफी नीचे तो आपको token expire का यहाँ यहाँ पर आपको देखे आए नीचे आएंगे हम और नीचे नीचे तो यहाँ पर एक तो decode करने का जो कि हमने implement कर लिया है यह देखे verify का code है JWT यहाँ पर देखरो JWT.verify token हम pass करेंगे और जो भी हमारा secret की है उसको pass करेंगे और यहाँ पर हम condition यहाँ पर जैसे ही यह चेक करेंगे अगर को error है यानि को token expire है तो आपको यहाँ पर देखरो किस type के error मिलते है token expire error message आएगा JWT token है यह मैं आपको दिखाऊंगा console में हमें भी verify के अंदर सबसे पहले हमें token pass करना है ठीक है यहाँ आदकना है तो token हमने यह local storage adjacent token में हमें आ रहा है value copy करते हैं हम इसको यहाँ पास करते हैं तो token मिल गया उसके बाद हमारा दूसरा parameter होता है यहाँ पर secret की जो भी हमारा secret किये तो हमारा अगर कोई error आ रहा है ठीक है जैसे कि उपर में आभी हमने आपको दिखाया था न कोड में यहाँ यहाँ पे कंडिशन चेक कराएंगे error आ रहा है तो error में token expire का हो तो इस तरीके का यह same value आपको मिलेगा तो चलिए यहाँ पर चेक कराते हैं और सबसे पहले हम क्या करते हैं console में इसको प्रिंट कराके आपको दिखाते हैं error को तो console.log और इसके अंदर हम सबसे पहले लिखते हैं error save करते हैं page को चलते हैं page पर हम जो हमारा code है और यहाँ पर हम console करा लेते हैं इसको देखते हैं console में क्या value आपको मिल रही है तो यहाँ देखिए token expire error इसको मैं एक बार refresh करता हूं तो आपको सीर्फ हो ही मिलेगा तो यह देखिए यहाँ पर आपको मिला token expire जैसे कि आपको वहाँ पर मैंने दिखाया था यहाँ पर भी क्या मिल रहा था हमें इसमें जाएंगे तो यहाँ पर मिल रहा था token expire error यह क्या था name था message में क्या था JWT expire और expire time था ठीक है तो यहाँ पर भी आप देखरो मैसेज में क्या मिल रहा है JWT expire प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तो यहां पर अगर call कराना है इस logout को सबसे पहले हमें क्या करना होगा Redux के अंदर जो index file है यहां पर सबसे पहले हमें logout function को import करना होगा तो logout को यहां पर import किया save करते हैं जब यहां पर import हो गया तो simply अब app.js इस फाइल में चलते हैं और यहां जैसे set current user import किया था उसी तरीके से यहां पर हम logout को import कर लेते हैं अब यह logout यहां पर import हो गया अब इसे यहां पर call करना है तो call करने का तरीका store.dispatch इसी तरीके से call करते हैं dispatch function अब इसके अंदर हम call कराएंगे logout function simply इस तरीके से तो अब क्या होगा यहां पर logout function call होगा जैसे ही हम इसको अभी save कर देंगे तो अभी देखिए अभी हम क्या है इस page पे हैं जैसे save कर दूँगा automatic logout पर चला जागा चले दिखाते हैं अब बस इस page को मैंने save कर दिया save करने के बाद आपको पता automatic refresh होता है अब page पर चलते हैं तो यह देखिए log in page पर आचुके है हमको कुछ करने के refresh करने के ज़रूत नहीं पर जैसे ही save किया automatic page save हुआ और refresh हो गया page और यहां पर condition चेक होके logout पर चला गया और logout कर दिया log in page पर आ गया अब यहां से दुवारा से log in करके देखते हैं log in किया यह देखिए प्रॉपरली अब हमारा वर्क कर रहा है सही तरीके से सबको सही कर रहा है refresh करते हैं यह देखिए refresh किया चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है logout करेंगे तो यह जो logout भी होगा प्रॉपरली यह देखिए और अगर मैं फिर से log in करूँ और मैं आपको ले चलता हूं यहां पर एक चीज़ और मैं दिखाना चाहूंगा कि कैसे वर्क करेगा अब यहां पर देखिए अप्लिकेशन में आपको याद होगा कि यहां पर स्टोरेज में हमारा टोकन यहां पर नया जो जनेट वा सेब हो गया है अब आपको बेरिफाइज जो अभी हमने कंडिशन लगा है वह प्रॉपरली वर्क कर रहा है यह कैसे पता चले कि आप तो टोकन नया जनेट हो गया अब एक्सपायर टोकन तो है नहीं कि चेक कर पाऊगे तो इसके लिए आपको याद है यह पोस्ट में हमारा जो है इसके अंदर हमारा एक जो पहले हमने बनाया था पोस्ट में तो यह टोकन हमारे पास एक्सपायर टोकन पड़ा हुआ था इसको कोपी कर लेते हैं सिंप्ल कोड पे चलते हैं और इस टोकेन की जगएंगा उसको Replace कर देते हैं तो तो अगर error नहीं है तो हमें data मिल रहा है तो यह जो condition हमने यहाँ पे लगाया था यह वाला, इसको यहाँ से cut करते हैं और यह else condition में डालते हैं और यहाँ पे यह जो पूरा हमने JWT decode का यह पूरा लिखा था इसको अब लिखने के ज़रुवत नहीं है पूरा simply यह जो decode की value यहाँ से आ रही है वो यहाँ पे simply हमें pass करना है save करेंगे तो अब चलते हैं page पे अब यहाँ पे login करके दिखाता हूँ properly work कर रहा है या नहीं कर रहा है login किये login हो गया और यहाँ पे देखें नाम आ रहा है username यह username मा रहा है मतलब कि यहाँ से decode की value यहाँ पे current user में set हो रही है मतलब यह जो decode में है आपकी value decode होके आ रही है चाहे तो decode की value को आप यहाँ पे console भी कर सकते हैं और check भी कर सकते हैं जैसे हमने उसमें check किया था अब यहाँ पे console कर दें और decode की value को यहाँ पे console करें दें चलनें पेर कंसोल में चलते हैं तो यह देखे यहाँ पे आपको डाटा मिल्रा एक्स्पायर कब प्शूरिते i.d क्या है यूजर नेम क्या सब्सक्राइप wow कर सकते हैं है एक को तो कर सकते हैं अगर अपका सब्सकूल करaser सकते हैं और उसको डिटेट करा सकते हैं automatic logout page पर redirect करने मतलब है कि dispatch function में logout function को call करा कि जो भी action है आपका logout का उसको यहां पर dispatch कर सकते हैं ताकि user automatic logout हो जाए expire होने पर तो यह हमारा basic छोटा सा concept है verify करने का तो यह point हमारा रह गया था तो इस video में मैंने सचा cover करते हैं और मैं यह video छोटा छोटा इसलिए बना रहा हूँ एक पॉइंट पर बना रहा हूँ ताकि अगर एक साथ में बना तो चादक confusion नहीं हो आपको अगर मैं यह सारा कुछ एक ही वीडियो में बता देता expire और यह verify करने का या फिर यह token set करने का dispatch करने का logout का तो आपको confusion हो जाता है और समझ में नहीं आता इसलिए एक-एक step को one by one में बता रहा हूँ एक-एक वीडियो के थूँ ताकि एक-एक चीज आपको clear हो यहाँ पर क्योंकि यह बहुत basic और बहुत important points है अगर यह clear नहीं हो सबको दिख रहा है कोई भी यूजर लॉगिन हो रहा है तो यह unique होगा means कि जो यूजर लॉगिन करेगा उसी का data दिखेगा जो यूजर नहीं लॉगिन है और जो यूजर और वी हैं उनके data को कोई access नहीं कर सकता तो यह काम हम next video में करेंगे तो आज के लिए रोकते हैं I hope अब तक का concept clear होगा इसमें कोई डाउट नहीं हो डाउट है तो comment केजिए वीडियो अच्छा लगा तो like जरूर करें share करें दोस्तों के साथ चैनल को subscribe नहीं किया है तो kindly subscribe कर लें चोटा सा support आप हमें कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो यह कोई compulsory नहीं है उसके लिए क्य को यहां पर write कर सकते हैं और हमें अपना review दे सकते हैं कि हमारे वीडियो से आपको क्या सीखने को मिल रहा है नहीं मिल रहा है क्या आपको उसमें problem आ रही कुछ भी आप जो आपके वीडिविवे वह आप यहां पर दे सकते हैं तो यह थोटा सा concept है तो आज के लिए रुपत नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टोपी पर दिश्ट से रहेंगे तब तक लिए बाई-बाई टेके अपना ख्याल रहें